हेलो दोस्तों, मैं हूं सूरज और स्वागत करता हूं आपका आपके अपने चैनल Desi Padhaku पे। आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं fill in the blanks asked in MTS 2017, यानी 2017 में जितने भी फिल इन the blanks के क्वेश्चन आए हुए थे, यानी कि 40 क्वेश्चंस, वो मैं इस वीडियो में आपको कवर करवाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। देखिए, इस वीडियो को करने के लिए यानी कि फिल इन the blanks को करने के लिए कुछ रूल्स आपको बताता हूं मैं, क्या-क्या जरूरी है फिल इन the blanks को क्लियरली समझने के लिए और इसके क्वेश्चन सही तरीके से डील करने के लिए। तो सबसे पहले आपको जो है प्रीपोजिशन पे कमांड बनाना पड़ेगा। प्रीपोजिशन पे आपका जितना बढ़िया कमांड होगा, आप फिल इन the blanks के क्वेश्चन उतने इजीली तरीके से आप कर पाओगे, क्योंकि इसमें मोस्टली जो क्वेश्चन है वो, अ, प्रीपोजिशन से ही आते हैं और दूसरा सेकंड जो है वोकेब से। तो वोकेब और प्रीपोजिशन मिलके क्या बनाता है, फिल इन the blanks बनाता है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो देखिए क्या है, सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है everything is bright and beautiful. अब यहाँ पे दिया हुआ फिल इन the blanks और ऑप्शन है इजंट ही, उसके बाद है इजंट it, उसके बाद है इजंट सी और ऑप्शन नंबर डी है इजंट हिम। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए ये जो क्वेश्चन पूछा गया है वो क्वेश्चन टैग से है। आपने पढ़ा होगा क्वेश्चन टैग के बारे में। तो क्वेश्चन टैग में क्या होता है कि जब भी ये पॉजिटिव में दिया हुआ रहता है तो पॉजिटिव में देने के बाद हम इसका जो क्वेश्चन टैग बनाते हैं सेंटेंस का वो निगेटिव में बनता है, और अगर निगेटिव में सेंटेंस गिवन है तो हम उसका जो क्वेश्चन टैग बनाते हैं वो बनाते हैं पॉजिटिव में, यानी कि उल्टा चलता है। तो यहाँ पे दिया हुआ है क्या, देखिए everything is bright and beautiful, ये पॉजिटिव में है तो इसका जो बनेगा आंसर वो बनेगा निगेटिव में। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा इजंट it, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा मैंने क्यों कहा इजंट it, इसलिए क्योंकि यहाँ पे ही हम नहीं लगा सकते और सी भी नहीं लगा सकते, ही हिम भी नहीं लगा सकते। मतलब हम एवरीथिंग के बारे में बात करें, प्रकृति के बारे में बात करें, और प्रकृति के बारे में बात करें तो हम यहाँ पे क्या लगाएंगे, इट का यूज करेंगे। तो इस तरह से आप, अ, एलिमिनेट करके आंसर अपने ढूंढ सकते हो। तो इसका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर बी। अब देखिएगा सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है कि they are terribly busy with fill in the blanks work. तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, option number A his, option number B their, option number C them और option number D her. Right answer क्या है, तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है option number B their. They are terribly busy with their work, यानी कि दे का जो पॉजिटिव केस बनेगा, सबका एक पॉजिटिव केस होता है, जैसे बोलते हैं ना आई का, आई का माइन, माई, उसी तरह से यू का योर, ही का हिज, तो उसी तरह से दे का क्या होता है पॉजिटिव केस there होता है। तो यहाँ पे देयर लगाएगा, मतलब वो क्या है, अपने अपने काम में बिजी है। तो दे का देयर यानी वे अपने काम में, तो यहाँ पे जो अपना वाला सेंस आ रहा है वो कौन देगा, देयर देगा। तो राइट आंसर कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद देखिए क्या है, थर्ड क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा। थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है कि his teacher fill in the blanks and explanation of his conduct. Option number A called up, option number B called for and option number C called off and option number D on. तो बताइए इसका राइट आंसर क्या है।
तो देखिए ये जो है फ्रेजल वर्ब से क्वेश्चन है। अगर आपको फ्रेजल वर्ब याद होगा, आपने फ्रेजल वर्ब की वीडियो देखी होंगी मेरी, तो आपको याद होगा कि कॉल्ड फॉर का मतलब क्या होता है, मांग करना। क्या है, मांग करना। तो इसका राइट आंसर क्या है, option number B called for हो जाएगा। ठीक है, कॉल फॉर का मतलब ये होता है मा, मांग करना या फिर मदद मांगना। और देखिए यहाँ पे कॉल्ड ऑफ जो है, कॉल्ड ऑफ का मतलब होता है रद्द कर देना, तो ये तो आएगा नहीं। तो यहाँ पे सिंपल सी बात है कि ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर होगा। कॉल्ड फॉर का मतलब क्या, मांग करना या फिर मदद मांगना। उसके बाद है option number sorry question number four देखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है कि put your signature dash red ink, यानी कि ऑप्शन नंबर ए है थ्रू, ऑप्शन नंबर बी है इन, ऑप्शन नंबर सी है विद, ऑप्शन नंबर डी है बाय। तो बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो चलिए देखिए यहाँ पे देखने वाली बात क्या है कि put your signature dash red ink. अब ये रेड इंक आ रहा है यहाँ पे, अगर यहाँ पे होता पेन, ठीक है, अगर यहाँ पे पेन या पेंसिल होता तो यहाँ पे आप विद लगाते, ठीक है, with a pen, with a pencil. लेकिन यहाँ पे क्या दिया हुआ है, रेड इंक दिया हुआ है। और जब भी इंक दिया हुआ रहे तो आपको क्या प्रीपोजिशन यूज करना है, तो इन का यूज करना है। याद रखिएगा मैं क्या बता रहा हूँ आपको, बहुत काम आएगा आगे चल के। जब भी अगर यहाँ पे फिल द ब्लैंक्स के बाद अगर दिया हुआ रहे पेंसिल, पेन, तो वहां पे हम विद का यूज करेंगे। लेकिन अगर इंक दिया हुआ है तो इंक जब भी दे दिया तो वहां पे आप इन का प्रयोग करेंगे, क्योंकि इन इंक जो है एक फ्रेज है और ये जो है बिल्कुल फिक्स फिक्स होता है ना, फिक्स फ्रेज, तो उसी तरह से ये बिल्कुल फिक्स है कि इंक के साथ हम इन का ही प्रयोग करेंगे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद का जो क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, दिया Priya taste for poetry in the company of her cousin, यानी कि Priya dash taste for poetry in the company for her cousin. अब बताइए इसमें जो फर्स्ट है एम्बाइब्ड, ऑप्शन नंबर बी है फोस्टर्ड, ऑप्शन नंबर सी है learn and option number D है कल्टीवेटेड। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है option number B fostered. Fostered का मतलब होता है उत्साहित, ठीक है, उत्साहित, बिल्कुल बोलते हैं कि उत्साहित है वो, तो वही होता है फोस्टर्ड। तो यहाँ पे वही हो जाएगा Priya fostered taste for poetry in the company of her cousin. लेकिन यहाँ पे इम्बाइब्ड जो है, इम्बाइब्ड का मतलब होता है ग्रहण करना। क्या करना, तो ग्रहण का यहाँ पे सेंस ही नहीं आ रहा है, तो ये हमारा गलत हो जाएगा। उसके बाद लर्न का मतलब सीखना होता है और कल्टीवेटेड का मतलब होता है शिक्षित होना। तो जो सेंस आ रहा है वो आ रहा है उत्साहित का, कि प्रिया जो है उत्साहित है, किस लिए, तो पोएट्री के लिए बिल्कुल उत्साहित है। तो यहाँ पे फोस्टर्ड जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो मैंने अभी जस्ट आपको कहा कि फिल द ब्लैंक्स करने के लिए आपको दो चीजें कंप्लीट करनी चाहिए। पहला क्या, प्रीपोजिशन। देखिए क्योंकि जितने भी आएंगे क्वेश्चन, अब देखिए प्रीपोजिशन से ही मोस्टली आएंगे, तो पहले आपको प्रीपोजिशन कंप्लीट करना है, दूसरा आपका वोकेब, ठीक है। इन अगर ये दो, दोनों अगर आपके सही हो गए तो आपका जो क्वेश्चन है फिल द ब्लैंक्स का बिल्कुल सही होगा।
तो मैंने कोशिश की थी वीडियो बनाने की प्रीपोजिशन की भी ट्रिक से, मैंने एक वीडियो बनाई भी थी, डेमो भी दी थी, पर आपने वीडियो को देखा पर आपने वहां पे कमेंट करके नहीं बताया कि हाँ इसकी आपको कंप्लीट वीडियो चाहिए या नहीं, और इसी वजह से मैंने प्रीपोजिशन की वीडियो नहीं बनाई। देखिए आप कमेंट करके बताते हैं कि हाँ वीडियो आपको अच्छी लगी तो मैं कोशिश करता हूँ कि आगे बनाऊँ उसकी वीडियो, लेकिन आप अगर कमेंट नहीं करते तो मुझे समझ में नहीं आता कि आपको वीडियो पसंद आई कि वीडियो पसंद नहीं आई, इसलिए मैं आगे बनाना छोड़ देता हूँ। तो प्लीज़ आप कमेंट करके बताया करें कि हाँ आपको ये वीडियो पसंद आई है, तो वहाँ पे कुछ लिखा करें, आप कमेंट में कुछ बताएं हमें कि हाँ आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा वीडियो को लेकर के। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है कि I shall not desert her dash all the world, I shall not desert her dash all the world. अब यहाँ पे फिल द ब्लैंक्स है फ्रॉम, ऑप्शन नंबर बी है फोर, ऑप्शन नंबर सी है with and option number D है बाय। तो बताइए इसका राइट आंसर जो है वो क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर राइट जो आंसर है वो होगा फोर, ठीक है, desert for, I shall not desert her for all the world, यही इसका क्या है राइट आंसर है। उसके बाद का जो देखिए क्वेश्चन बोल रहा है, Kalpana is endowed dash many great qualities, Kalpana is endowed dash many great qualities. Option number A है from, option number B to, option number C with and option number D in. तो इसका राइट आंसर क्या है आप बताइए। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है, सबसे पहले समझिए यहाँ पे एंडॉर्ड, एंडॉर्ड का मतलब क्या होता है, तो एंडो का मतलब होता है दान देना, ठीक है, क्या करना, दान देना या प्रदान करना। और इस, इसके साथ जो फिक्स प्रीपोजिशन आता है वो आता है विद, क्या आता है विद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Kalpana is endowed with many great qualities. उसके बाद का जो क्वेश्चन है वो है Kashish is very unhappy person. क्या दिया हुआ है, Kashish is very unhappy person, she dash about almost everything. तो बताइए इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा। पहला है ग्रम्बल, ऑप्शन नंबर बी है लाइक्स, ऑप्शन नंबर सी है enjoy and option number D है लव्स। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है option number A grumble. Grumble का मतलब होता है नाराजगी, ठीक है, क्या होता है नाराजगी। तो देखिए क्या दिया हुआ क्वेश्चन कि Kashish is very unhappy person. अब अनहैप्पी है, अनहैप्पी जब है तो लाइक्स तो बिल्कुल नहीं आएगा पसंद करना, एंजॉय बिल्कुल नहीं आएगा और लव्स बिल्कुल नहीं आएगा, क्योंकि ये सब जो वर्ड है वो पॉजिटिव वर्ड है और सेंटेंस जो है मेरा क्या है निगेटिव है। तो जब निगेटिव है तो निगेटिव वर्ड ही ढूंढने की कोशिश कीजिए, ये भी एक ट्रिक है फिल इन द ब्लैंक्स बनाने की। तो ये क्या हो जाएगा हमारा ग्रम्बल। ग्रम्बल का मतलब क्या होता है नाराजगी। उसके बाद का क्वेश्चन है Kalpana has no proper to write dash. अब देखिए ऑप्शन नंबर ए है पेपर दिया हुआ है, sorry, Kalpana has no paper to write dash, यानी कि fill in the blanks. Option number A upon, option number B over, option number C at and option number D off. तो इसका राइट आंसर क्या होगा।
तो देखिए राइट अपॉन का मतलब, इसका राइट आंसर क्या है, option number A. Write upon का मतलब क्या होता है कि उस पर लिखने के लिए, ठीक है, उस पर लिखने के लिए मतलब किस पे, पेपर पे लिखने के लिए। तो राइट अपॉन का मतलब क्या होगा, कल्पना के पास क्या नहीं है, कुछ लिखने के लिए नहीं है, मतलब पेपर पर कुछ लिखने के लिए नहीं है। तो सिंपली सी बात है यहाँ पे कि राइट के साथ हम क्या यूज करेंगे, अपॉन का यूज करेंगे। उसके बाद का क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा, she is busy dash her work. अब यहाँ पे फिल द ब्लैंक्स में हमें डालना है option number A about, option number B with, option number C of and option number D on. तो क्या आएगा, तो देखिए बिजी के साथ क्या आएगा, विद आएगा। She is busy with her work, वो अपने काम में बिजी है, तो यहाँ पे इन का यूज नहीं करेंगे, ठीक है। यहाँ पे किसका यूज होता है, तो बिजी के साथ विद लगाते हैं, याद रखिएगा। She is busy with her work, यानी आप देख रहे होंगे कि सारा का सारा खेल किसका है, तो प्रीपोजिशन का है। उसके बाद है Rohan preferred baseball dash any other sport, option number A to, option number B than, option number C on, option number D against. तो बताइए इसका राइट आंसर क्या है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए टू। अब आपको पता होगा कि ये क्या है, प्रीफर लिखा हुआ है, ठीक है, मतलब वो क्या करता है, रोहन प्रीफर, यानी इस तरह का आपने सेंटेंस देखा होगा, I prefer coffee to tea, मतलब क्या, मैं चाय से ज्यादा कॉफी पसंद करता हूं। तो प्रीफर जो है, प्रीफर अपने साथ क्या लेता है, हमेशा टू लेता है, ठीक है। प्रीफर के साथ हम ऐसा क्या लगाते हैं, टू लगाते हैं, तो इसके साथ जो है टू आएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए टू। उसके बाद जो है देखिए I have lived in Gujarat, तो I have lived in Gujarat dash, option number A since seven year, option number B seven years ago, option number C four seven years ago और option number D four seven years. तो बताइए राइट आंसर क्या होगा। ये जो क्वेश्चन है वो है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस से, और आपको पता होना चाहिए कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में भी हम पीरियड ऑफ टाइम का यूज करते हैं और पॉइंट ऑफ टाइम का यूज करते हैं, यानी कि हम सिंस और फोर का यूज इसमें करते हैं। तो बताइए इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए एलिमिनेट करते हैं, एलिमिनेशन विधि से देखते हैं कि सिंस सेवन ईयर, सिंस के साथ सेवन ईयर्स के साथ हम सिंस का यूज नहीं करते, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा गलत हो गया। सेवन ईयर्स अगो बिल्कुल नहीं होगा। उसके बाद फोर सेवन ईयर्स अगो ये भी नहीं होगा, क्योंकि फोर और अगो दोनों एक साथ लगा दिया इन्होंने, तो बचा क्या option number D for seven years. तो I have lived in Gujarat for seven years, मतलब मैं गुजरात में सात सालों से रह रहा हूं। उसके बाद जो है क्वेश्चन वो है इट इज आई हु. अब यहाँ पे देखिएगा इस तरह का अगर आपने स्ट्रक्चर पढ़ा होगा तो यहाँ पे क्या दिया हुआ रहता है कि इट इज आई, सब्जेक्ट इसमें आई है, तो इसके साथ जो आगे आने वाला जो वर्ब होगा वो कौन सा होगा, तो आर तो हो नहीं सकता, अब यहाँ पे सेंटेंस देखिए इज लगा हुआ है, तो इज जब लगा हुआ है तो यहाँ पे हैव तो होगा नहीं, और इसके बाद इज, तो आई के साथ इज तो लगता नहीं है, तो बचा क्या एम, यानी it is I who am to blame for this sad situation. तो इस तरह से आप इजीली चूज कर सकते हो राइट आंसर। उसके बाद है वन मस्ट do, ये तो बहुत आसान है, कोई भी बता देगा। One must do dash duty, तो देखिए वन के साथ हमेशा जो इसका लगेगा ना, आगे आने वाला जो ऑब्जेक्टिव केस लगेगा वो लगेगा one's. One must do one's duty, ठीक है, मतलब प्रत्येक इंसान को अपना ड्यूटी करना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर ए गलत हो जाएगा, हर गलत हो जाएगा, हिम गलत हो जाएगा, बचेगा क्या वंस, तो वन के साथ हमेशा वंस लगेगा। उसके बाद का जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो देखिएगा, a stranger entered dash room and close all the windows. अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन बता रहा है कि इंटर्ड, इंटर्ड के साथ कौन सा प्रीपोजिशन लगता है, तो मैं आपको बता दूं इंटर्ड के साथ हम कोई भी प्रीपोजिशन यूज नहीं करते हैं, तो इसके साथ कोई सा भी प्रीपोजिशन नहीं लगेगा, ना तो इन लगेगा, ना इनटू, ना ही इनटू लगेगा और ना ही अप लगेगा। तो क्या लगेगा यहाँ पे द, क्या लगेगा द लगेगा, ठीक है। थोड़ा सा ऑप्शन उल्टा पुल्टा हो गया है तो उस पर आप ध्यान मत दीजिएगा। तो सी इसका राइट आंसर होगा, यानी कि द। उसके बाद का जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो देखिएगा कि a group of ABC school, मतलब किसी स्कूल का नाम है एबीसी, कोई स्कूल है एबीसी, तो a group of ABC school boys dash the highest peak of mount K two. अब यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए है वॉक, ऑप्शन नंबर बी है स्केल, ऑप्शन नंबर सी है lost and option number D है वॉन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो देखिए वॉक, हम वॉक तो करने की सकते हैं पहाड़ पे, यानी माउंट है, केटू है, काराकोरम, तो इस पे हम वॉक तो करेंगे नहीं। अब यहाँ पे लॉस्ट, लॉस्ट का मतलब खोना, वो तो सेंस ही नहीं आ रहा। वॉन का मतलब जीतना, ये भी कोई सेंस नहीं आ रहा। तो स्केल, स्केल का मतलब होता है मापना या चढ़ना, ठीक है, मापना या चढ़ना मतलब क्या, चढ़ गए, कहाँ चढ़ गए, तो माउंट केटू पे वो चढ़ गए, या फिर माउंट केटू को माप दिया। तो इस तरह से स्केल का मतलब क्या हो जाता है, मापना या फिर चढ़ना। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि she can not deprive him, she can not deprive him dash his rights. अब यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है कि डिप्राइव, तो डिप्राइव के साथ कौन सा प्रीपोजिशन आएगा वो आपसे पूछा जा रहा है। तो देखिए डिप्राइव का मतलब पहले आप जानिए, पता होना चाहिए क्या होता है। तो डिप्राइव का मतलब होता है वंचित, ठीक है, वंचित रखना, मतलब किसी भी चीज से उस, किसी भी संपत्ति से, चीज से उसको वंचित रखना। तो डिप्राइव के साथ हमेशा जो है ऑफ प्रीपोजिशन आता है वंचित रखना के सेंस में। तो डिप्राइव के साथ क्या आएगा, ऑफ आएगा। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो she can not deprive him from, sorry, she can not deprive him of his rights. उसके बाद का जो क्वेश्चन है देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 18 क्या कहता है कि my uncle, my uncle mister Lalit Singh comes home at the of the month. Option number A end, option number B gone, option number bring, option number C bring and option number D returning. अब यहाँ पे देखिए एट द के साथ क्या आता है, तो एट द एंड होता है हमेशा, मतलब सप्ताह, महीने के अंत में, मतलब मंथ के अंत में, तो हम यहाँ पे यूज करेंगे एट द एंड. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद का जो क्वेश्चन है Neha will give you a gift, Neha will give you a gift dash you complete her work in next two hours. मतलब हुआ कि नेहा तुम्हें एक गिफ्ट देगी अगर तुम आने वाले दो घंटे के भीतर कोई काम जो है कंप्लीट कर लेते हो। तो यहाँ पे अगर के सेंस में या फिर यदि के सेंस में क्या लगाएंगे, दाउ लगाएंगे, एज लगाएंगे, इफ लगाएंगे, टिल लगाएंगे, क्या लगाएंगे बताइए। तो हम लगाएंगे इफ का। इस तरह के कंडीशनल सेंटेंस में आप किसका यूज करते हैं, इफ का यूज करते हैं कि यदि तुमने मेरा काम कर दिया तो मैं तुम्हें गिफ्ट दूंगा। तो इस तरह से भी हम लगा सकते हैं, इफ का प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद का जो क्वेश्चन है वो कह रहा है कि Ashutosh told me not to be afraid dash his father. अब यहाँ पे अफेयर्ड आ रहा है तो अफेयर्ड के साथ कौन सा प्रीपोजिशन आता है? ऑप्शन नंबर ए ऑफ आता है, ऑप्शन नंबर बी फ्रॉम आता है, ऑप्शन नंबर सी विद आता है, या फिर ऑप्शन नंबर डी टू आता है। क्या आता है? तो देखिए एफ्रेड का मतलब होता है भयभीत, और ये अपने साथ हमेशा ऑफ प्रीपोजिशन लेता है, ठीक है। अफेयर्ड ऑफ का मतलब होता है भयभीत होना। तो Ashutosh told me not to be afraid of his father. उसके बाद का क्वेश्चन जो है वो है the CM flew, the CM flew dash the flooded areas in a helicopter. तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है सीधा सा है यहाँ पे। देखिए फ्ली का मतलब क्या होता है, ऊपर से उड़ना, और फ्ली जो है अपने साथ क्या लेता है, ओवर लेता है। क्या लेता है, ओवर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, फ्ली ओवर, जिसका मतलब होता है ऊपर से उड़ना। मतलब जो सीएम है ऊपर से उड़कर जायजा ले रहे हैं। किसका जायजा ले रहे हैं? तो जो फ्लूड आई हुई, फ्लड आई हुई है, मतलब बाढ़ जो आई हुई है उसका जायजा ले रहे हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद का जो क्वेश्चन है वो है हर मदर is, देखिए यहाँ पे सेकंड जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो है her mother is anxious, her mother is anxious her dash health. अब यहाँ पे देखिए एनएक्सेस, एनएक्सेस के साथ कौन सा प्रीपोजिशन आता है? तो एनएक्सेस का मतलब होता है चिंतित। सबसे पहले एनएक्सेस का मतलब जानिए, चिंतित होता है, ठीक है। तो एनएक्सेस के साथ कौन सा प्रीपोजिशन आएगा? तो एनएक्सेस जो है वो अपने साथ हमेशा अबाउट प्रीपोजिशन लेता है। Anxious her about health, her mother is anxious her about health, मतलब उसकी माता जो है उसके हेल्थ के बारे में चिंतित हैं। उसके बाद का जो क्वेश्चन है वह है she lost, she lost dash hope she had. अब यहाँ पे देखिए सी लॉस्ट, लॉस्ट के बाद यहाँ पे क्या है, डैश है, उसके बाद होप है, उसके बाद शी हैड। तो ऑप्शन नंबर ए है the little, option number B है मच, ऑप्शन नंबर सी है फ्यू, और ऑप्शन नंबर डी है अ वेरी। तो बताइए क्या होगा, आप एलिमिनेट करना सीखिए यहाँ पे। अ वेरी का मतलब क्या हो गया, ज्यादा, ठीक है। फ्यू का मतलब हो गया कम, तो ये भी नहीं हो सकता। She lost few hope she had, नहीं, फ्यू का नहीं होता। मच का मतलब ज्यादा। अब यहाँ पे देखिए मैंने आपको बताया था अ लिटिल, द लिटिल, के बारे में, लिटिल, अ लिटिल और द लिटिल के बारे में। तो द लिटिल का मतलब होता है जो थोड़ा है वो भी, ठीक है। मैंने आपको क्या बताया था, जो मैंने 100 गोल्डन, अ, रूल्स बताया आपको ग्रामर के, उस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि अ लिटिल, लिटिल और द लिटिल। तो द लिटिल का मतलब होता है जो थोड़ा है वो भी, यानी कि उसके पास जो थोड़ा होप था, आशा था, वो भी उसने क्या कर दिया, खो दिया। तो यहाँ पे द लिटिल जो है राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद का जो क्वेश्चन है वो कहता है कि I had hardly finished my work the phone rang. I had hardly finished my work dash the phone rang. Option number A है देन, ऑप्शन नंबर बी है where and option number C है देन, ऑप्शन नंबर सी है व्हेन, यानी कि देन, वेयर, देन और व्हेन। तो राइट आंसर इसमें क्या होगा? तो देखिए आपको मैंने बताया है कि हार्डली अपने साथ जो है हमेशा वो व्हेन लेता है। क्या लेता है? व्हेन लेता है। देखिए मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी हार्डली और स्केर्सली की, हार्डली और स्केर्सली, ठीक है, हार्डली और स्केर्सली। तो इसमें मैंने बताया था आपको ट्रिक कि आज के टाइम में, आज के टाइम में वैन और कार लेना, वैन, वैन को मैंने लिखा था वैन, वी ए एन। आज के टाइम में वैन और कार लेना क्या है, हार्ड है। तो हार्डली और स्केर्सली अपने साथ क्या लेगा, वैन लगेगा, तो लेगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद का जो क्वेश्चन है वो है mister Batra took a card from pocket. अब यहाँ पे देखिए फिल इन द ब्लैंक्स कहता है mister Batra took a card from, उसके बाद ये डैश यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे डैश है जहां पे मैं लिख रहा हूँ। तो mister Batra took a card from dash pocket. Option number A there, option number B her, option number C his and option number D. तो यहाँ पे देखिए मिस्टर बत्रा है, तो मिस्टर बत्रा क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है जो कि किसका बोध करा रहा है, तो एक मेल का बोध करा रहा है क्योंकि मिस्टर लगा हुआ है। तो हम इसके लिए किसका यूज करेंगे, हिज का यूज करेंगे। ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर, कि mister Batra took a card from his pocket, मतलब मिस्टर बत्रा ने अपने पॉकेट से एक कार्ड निकाला। उसके बाद का जो क्वेश्चन है वो है the rich dash not always happy. अब यहाँ पे देखिएगा क्या बोल रहा है, the rich dash not always happy. Option number A है हैव, ऑप्शन नंबर बी है आर, ऑप्शन नंबर सी है हैज एंड ऑप्शन नंबर डी है एम। तो हैव का तो यहाँ पे सवाल ही नहीं है क्योंकि हैव का यहाँ पे टेंस ही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए तो गया। ऑप्शन नंबर बी आर है, ऑप्शन नंबर सी हैज है, तो हैव है तो बिल्कुल चला गया। अब बचा आर और बचा एम, तो बताइए क्या होगा। तो देखिए द रिच लगा हुआ है, तो द रिच का मतलब होता है गरीब लोग। क्या होता है, द लग गया। जैसे अगर मैंने कहा पुअर तो पुअर का मतलब गरीब, लेकिन मैंने कहा द पुअर, द पुअर का मतलब होता है गरीब लोग। उसी तरह से यहाँ पे द रिच मतलब अमीर लोग, तो ये प्लूरल सब्जेक्ट हो गया, तो plural subject always takes plural verb. अब यहाँ पे क्या हो जाएगा right answer option number B, यानी कि आर लग जाएगा। The rich people, sorry the rich are not always happy. उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 27 देखिएगा, आइदर फादर।
आइदर फादर और his son dash T. अब यहाँ पे देखिए क्या है, आइदर, आइदर के साथ क्या लगा हुआ है, और लगा हुआ है। अब इसका रूल समझिएगा, आगे आने वाला वर्ब क्या होगा। तो जब भी दो, जब सब, सब्जेक्ट जब आइदर और से नाइदर नॉर से जुड़े हो, किससे जुड़े हो, जब भी दो सब्जेक्ट आइदर और से और नाइदर नॉर से जुड़े हो तो आगे आने वाला जो वर्ब होगा वो अपने नियर वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होगा, यानी कि his sons के अकॉर्डिंग होगा। तो यहाँ पे his sons क्या है, प्लूरल है, तो इसके साथ प्लूरल वर्ब लगाएंगे तो इसके साथ क्या हो जाएगा, मेक। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मेक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ना कि मेक, ना ही हैज मेड और ना ही is making. तो ऑप्शन नंबर बी इसका क्या है, राइट आंसर। फिर से मैं एक बार रिपीट करता हूं कि आइदर और नाइदर नॉर जब दो सब्जेक्ट को साथ में जोड़ेगा तो आगे आने वाला वर्ब जो है नियर सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगेगा, यानी ये सिंगुलर होगा तो सिंगुलर वर्ब और प्लूरल होगा तो प्लूरल वर्ब। उसके बाद का जो क्वेश्चन है 28 नंबर देखिएगा, a small income is preferable dash no income at all. अब यहाँ पे क्वेश्चन जो है प्रीफर, प्रीफर अपने साथ कौन सा प्रीपोजिशन लेता है ये आपको बताना है। तो प्रीफर जो है अपने साथ हमेशा टू लेता है, ठीक है, याद रखिएगा प्रीफर जो है वो अपने साथ क्या लेता है, तो टू लेता है। इस तरह से बहुत मिल जाएंगे आपको, बहुत सारे ऐसे जो है वो लेते हैं, जैसे जूनियर है, सीनियर है, तो जूनियर टू हिम होता है, ठीक है, सीनियर टू हिम होता है, तो ये सब अपने साथ टू लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर है। उसके बाद देखिएगा 29 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि दिस बिल्डिंग कंप्राइजेज 40 रूम्स। अब यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, कंप्राइजेज, तो कंप्राइजेज जो है अपने साथ कौन सा प्रीपोजिशन लेगा ये आपको बताना है। तो देखिए क्या है यहाँ पे कंप्राइजेज जो है, देखिए ये क्या है, एक्टिव फॉर्म में जब यूज होता है ना, जब एक्टिव वॉइस में जब यूज होता है तो इसके साथ हम कोई सा भी प्रीपोजिशन नहीं लगाते हैं, तो इसमें जो है कोई भी ऑप्शन सही नहीं है मेरे हिसाब से, बाकी आपको इसमें देखना है। ये क्वेश्चन मुझे ऑप्शन जो है वो मुझे गलत लगे, क्योंकि जब भी कंप्राइजेज जो है आता है
एक्टिव एक्टिव वॉइस में यूज होता है तो हम इसके साथ कोई प्रीपोजिशन नहीं लगाते, तो ये देख लीजिएगा आप। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी कह रहा है कि Niharika dash her matriculation examination in 2008, यानी निहारिका ने अपना जो मैट्रिकुलेशन एग्जाम है वो 2008 में पास किया, तो इसके साथ हम क्या लगाएंगे, तो पास लगाएंगे, क्योंकि पास का सेंस आ रहा है, कंप्लीटेड हो नहीं सकता है ना, क्योंकि ड्यूरेशन तो है नहीं कि हाँ भाई ग्रेजुएशन कंप्लीट किया, उसने पास किया, ठीक है, परफॉर्म नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पे मार्क्स की बात ही नहीं हो रही, ऑब्टेन का भी नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे मार्क्स हम ऑब्टेन करते हैं, ऑब्टेन का मतलब क्या होता है, प्राप्त करना, और परफॉर्म का मतलब क्या होता है, अच्छा परफॉर्मेंस, मतलब रैंक ले आई तो अच्छा परफॉर्मेंस हो गया, तो क्या हो जाएगा, पास्ट हो जाएगा। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखिएगा क्या कहता है। थर्टी वन है कि he died dash chance, he died dash chance. अब यहाँ पे देखिए ही डाइड बाय चांस, मतलब वो क्या हो गया, बाय चांस मर गया, है ना, कैसे मर गया, बाय चांस मर गया, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number D, he died by chance. By chance भी कोई आकस्मिक होता है, यहाँ पे सेंस क्या आ रहा है, आकस्मिक, मतलब वो आकस्मिक ही मर गया, तो वही यहाँ पे सेंस आएगा बाय चांस। उसके बाद का जो क्वेश्चन कह रहा है बोल रहा है कि her fingers were numb dash cold. अब यहाँ पे देखिए कोल्ड का मतलब ठंडा होता है, नम्ब का मतलब आपको पता होना चाहिए कि नम्ब का मतलब क्या होता है, तभी ये बनेगा। तो देखिए नम्ब का मतलब होता है सुन्न कर देना। Her fingers were numbed with, इसके साथ हम विद का प्रयोग करते हैं, ठीक है, विद कोल्ड। जब भी ठंड से होता है तो ठंड से का मतलब क्या होता है, विद कोल्ड, यानी ठंड से उसके जो उंगलियां हैं, फिंगर्स है, वो सुन्न हो गए हैं। उसके बाद का जो क्वेश्चन है वो है 33 नंबर, देखिए क्या कहता है, the unit is comparatively dash to install and cheap to operate. अब यहाँ पे वर्ड आ रहा है कंपेरेटिवली, कंपेयर का मतलब क्या, कंपेयर करना है ना, कंपेरेटिवली का मतलब क्या हो जाएगा, कंपेयर करना। अब देखिए कंपेरेटिवली और रिलेटिवली दो वर्ड है, कौन कौन से, कंपेरेटिवली और रिलेटिवली के बाद जो है हमेशा पॉजिटिव का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होगा, पॉजिटिव डिग्री का प्रयोग होता है, याद रखिएगा। कंपेरेटिवली के साथ और किसके साथ, रिलेटिवली के साथ हमेशा जो है पॉजिटिव डिग्री का प्रयोग होता है। इसके राइट आंसर हो जाएगा इजी। क्या हो जाएगा, राइट आंसर is easy. उसके बाद का जो क्वेश्चन है देखिएगा 34 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि Rohan and Sohan, Rohan and Sohan are brothers but the dash is very poor. अब यहाँ पे है option number A later, option number B है फार्दर, ऑप्शन नंबर सी है further and option number D है लेटर। अब इसमें आप बहुत कंफ्यूज होगे कि हाँ इसका राइट आंसर जो है वो क्या होगा, क्योंकि सारे वर्ड जो है लेटर, लेटर, फर्दर, फार्दर। अब यहाँ पे बहुत अच्छे से मैं आपको समझा रहा हूँ, ध्यान से समझिएगा। एल ए डबल टी, सबसे पहले समझिए L A T E R का मतलब क्या होता है। लेटर का मतलब होता है बाद में, लेटर का मतलब ऑप्शन नंबर ए का मतलब लेटर का मतलब होता है बाद में, ये टाइम को शो करता है। किसको शो करता है, टाइम को। अब है फार्दर, फार्दर का मतलब क्या होता है, तो देखिएगा बहुत ध्यान दे, फार्दर, फार्दर का मतलब होता है अपेक्षाकृत दूर, यानी ये जो है डिस्टेंस को शो करता है, ठीक है। फार्दर का मतलब क्या है, डिस्टेंस को शो करता है। और फर्दर, फर्दर का मतलब होता है क्रम, क्या शो करना, क्रम शो करना, मतलब क्रम में बोलते हैं ना, क्रम में है तो फर्दर। और यहाँ पे लेटर जो दिया हुआ है, लेटर का मतलब होता है बाद का, ठीक है, किसका, तो बाद का। तो यही जो है यहाँ पे राइट सेंस आ रहा है, यानी Rohan and Sohan are brothers but the latter is very poor, मतलब रोहन और सोहन क्या है, भाई है, पर जो बाद का भाई है वो बहुत क्या है, गरीब है, तो लेटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है question number 35, Peter dash phoned since he went to America. अब पीटर के बाद डैश है, उसके बाद हमारा राइट आंसर क्या होगा वो बताइए। Option number A hasn't, option number B didn't, option number C wasn't and option number D haven't. तो राइट आंसर क्या होगा, तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए हैजंट। क्यों? क्योंकि पीटर जो है सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट हमेशा अपने साथ सिंगुलर वर्ब लेगा, हैव तो लेगा नहीं, ठीक है। और यहाँ पे वाज तो बिल्कुल नहीं होगा, सेंस ही नहीं आ रहा क्योंकि टेंस ही नहीं है उस टाइप का।
अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ क्यों नहीं लेगा वाज, ठीक है, क्योंकि आप कंफ्यूज जाओगे, आप बोलोगे सर आपने डायरेक्ट बता दिया कि यहाँ पे आप, अ, हैजंट होगा। तो यहाँ पे मैंने आपको एक रूल बताया था, जब आप पढ़ रहे होगे प्लिंथ टू पैरामाउंट में टेंस अगर पढ़ रहे होगे तो मैंने आपको बताया था कि इस तरह का स्ट्रक्चर जब मिले प्रेजेंट परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, ध्यान से देखिए, present perfect plus since, present perfect plus since plus यहाँ पे रहेगा आपका सिंपल पास्ट, सिंपल पास्ट, ठीक है, present perfect plus since plus simple past. तो देखिए यहाँ पर स्ट्रक्चर क्या है, सिंस है और यहाँ पे ही वेंट सिंपल पास्ट है, तो इस तरह है। तो आगे आने वाला जो टेंस होगा वो क्या होगा, तो प्रेजेंट परफेक्ट ही होगा, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, हैजंट हो जाएगा, डिडंट भी नहीं होगा, वजंट तो बिल्कुल नहीं होगा, हैबंट इसलिए नहीं होगा क्योंकि ये जो है सिंगुलर है। उसके बाद का जो देखिए क्वेश्चन नंबर जो है 36, वो क्या कहता है कि she is neither intelligent dash laborious. तो देखिए नाइदर के साथ हम क्या लगाते हैं, नाइदर के साथ हम हमेशा नॉर का यूज करते हैं, और आइदर के साथ किसका यूज करते हैं, तो आइदर के साथ और का यूज करते हैं। नाइदर के साथ नॉर, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, नाइदर के साथ नॉर, आइदर के साथ और, ठीक है, नॉट ओनली के साथ बट ऑल्सो। तो ये सब जो है कोरिलेटिव कंजक्शन है, तो ये सब याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, नाइदर नॉर आइदर और नॉट ओनली बट ऑल्सो, ठीक है। अब देखिए आगे बढ़ता हूँ, अगला जो क्वेश्चन है वो कहता है कि Rohan has always been dash enthusiastic when it comes to travel. तो बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा। तो देखिए एथुएस्टिक जो दिया हुआ है ना, एथुएस्ट का मतलब क्या होता है, उत्साही, ठीक है, क्या होता है, उत्साही। अब यहाँ पे देखिए एथुएस्ट जो दिया हुआ है तो ये जो है वो क्या है, एक वॉवेल है, क्या है, एक वॉवेल है, और ये अपने साथ पहले क्या लेगा, एन लेगा, क्या लेगा, एन लेगा। तो यहाँ पे एथुएस्टिक का मतलब क्या हो गया, उत्साही। तो Rohan has always been an enthusiastic when it comes to travel, right answer क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा। उसके बाद का जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो है my grandmother brought me dash best present ever. अब यहाँ पे देखिए दिया हुआ है क्या, my grandmother brought me best. अब यहाँ पे क्या लगा हुआ है, बेस्ट, यानी सुपरलेटिव डिग्री। तो superlative degree always takes the, क्या लेता है वो, द लेता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, द बेस्ट, यानी कि my grandmother always brought me, my grandmother brought me the best present ever. उसके बाद का जो है क्वेश्चन वो देखिएगा क्या कहता है कि he has been dash here since 1997। अब यहाँ पे टेंस मैं बता दूं कौन सा टेंस है, ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है। और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का जो स्ट्रक्चर बनता है वो बनता है subject plus has plus been plus यहाँ पे क्या होता है वर्ब फोर। तो वर्ब फोर क्या हो जाएगा, लिविंग। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ही हैज बीन लिविंग, है ना, he has been living here since 1997। और सिंस ऑफ फोर का तो आपको पता है, सिंस ऑफ फोर हम कहाँ यूज करते हैं, तो सिंस का यूज वहां करेंगे जैसे सुबह से, दोपहर से, शाम से, है ना, 1987 से। और फोर का प्रयोग कहाँ करेंगे, तो जहाँ पर ड्यूरेशन बताए, 4 दिनों से, 10 दिनों से, 2 सप्ताह से। उसके बाद का जो क्वेश्चन है वो देखिएगा, क्वेश्चन कह रहा है कि dash is a good habit. अब ये जो क्वेश्चन है वो मैं बताता हूँ कहाँ से, इन्फिनिट आपने अगर पढ़ी होगी, इन्फिनिट, ठीक है, इन्फिनिट और जीरंड दो यहाँ पे होता है पढ़ना। तो जीरंड जो है यहाँ पे जीरंड से ही क्वेश्चन पूछा गया कि reading is a good habit, मतलब पढ़ना एक अच्छी आदत है, ठीक है। लेकिन जब इन्फिनिटिव में पूछा जाता तो यहाँ लगाते टू रीड, जब इन्फिनिटिव होता तो हम यहाँ पे लगाते to read is a good habit, लेकिन यहाँ पे है कि रीडिंग, ठीक है, क्या दिया हुआ रीडिंग, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, reading is a good habit. तो इस तरह से आपके 40 क्वेश्चन जो है 2017 के फिल द ब्लैंक से कवर हो गए। तो वीडियो कैसी लगी तो जरूर कमेंट में करके, कमेंट में बताएं हमें, क्योंकि देखिए कमेंट जब तक आप नहीं करते मुझे पता नहीं लगता कि हाँ वीडियो कैसी लगी आपको, इसमें मैं आगे वीडियो बनाऊं या ना बनाऊं। इसी वजह से मैं प्रीपोजिशन की वीडियो नहीं बनाई और मुझे अब अफसोस आ रहा है कि मैंने क्यों नहीं बनाई, क्योंकि अगर मैं बना देता प्रीपोजिशन की वीडियो तो अभी जो है आपके फिल द ब्लैंक बिल्कुल सही होते हैं, ट्रिक से आप बिल्कुल ईजिली कर पाते। तो इसमें आपकी भी गलती है कुछ और मेरी भी गलती है कुछ, आप कमेंट नहीं करते और मैं बिना कमेंट करे समझ में नहीं पाता कि हाँ आपको क्या चाहिए, आप वीडियो चाहते हो या नहीं चाहते हो। तो ठीक है, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, जितना हो सके कमेंट करें और शेयर करें, और नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।